नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel youtube pathsala में। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे वर्णमाला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आगामी आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हिंदी वर्णमाला में स्वर हैं। तो हिंदी वर्णमाला में स्वर कितने होते हैं? तो ग्यारह होते हैं और आ से शुरू होते हैं। चलिए अगला है दूसरा क्वेश्चन, विशेष रूप से लिखे जाने वाले संयुक्त व्यंजनों की संख्या है। तो संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? ये है आपकी चार। चार कौन कौन से हैं? चार व्यंजन हैं आपके अक्ष, तर, ज्ञ और स्र। अगला तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है वर्णमाला कहते हैं। तो वर्णमाला किसे कहते हैं? तो वर्णमाला कहते हैं आपके वर्णों के व्यवस्थित क्रम को या वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहा जाता है? वर्णमाला। तो आंसर सौ थर्ड वाला जो है सही हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो मात्रा के आधार पर स्वर होते हैं आपके तीन प्रकार के, यानी कि दो आंसर सही है। तो तीन ये जो है कौन कौन से प्रकार के होते हैं? एक होता है आपका ह्रस्व स्वर, दूसरा होता है दीर्घ स्वर और तीसरा होता है प्लुप्त स्वर। तो ये जो है आपके मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के स्वर होते हैं। अगला है पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा मूल दीर्घ स्वर नहीं है? तो मूल दीर्घ स्वर कौन सा नहीं है? पांचवा क्वेश्चन है। तो आपका हो जाएगा आंसर ओ। तो ओ जो है मूल दीर्घ स्वर नहीं है। मूल स्वर होते हैं आपके ई, उ और री। चलिए आगे बढ़ते हैं। छठवां क्वेश्चन है, दीर्घ स्वर है। तो दीर्घ स्वर कितने हैं? तो दीर्घ स्वर आपके जो है कितने हो जाएंगे? सात हो जाएंगे। छठवां क्वेश्चन है आपका। अगला है सातवां क्वेश्चन है, व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो व्यंजन आपके कितने प्रकार के होते हैं? व्यंजन होते हैं आपके पांच प्रकार के। आंसर जो है और सही हो जाएगा सातवां क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आठवां, एक से अधिक वर्णों के मेल को कहते हैं। तो एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? ये कहते हैं आपके अक्षर, यानी कि थर्ड सौ सही हो जाएगा आठवें का। नौवां क्वेश्चन देखते हैं। नौवां है, निम्न में कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है? तो संयुक्त स्वर नहीं है बताना है आपको नौवां क्वेश्चन। तो क्या हो जाएगा? उ जो है संयुक्त स्वर नहीं है, फर्स्ट जो है और इसका सही आंसर हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा अग्रस्वर है? तो अग्रस्वर बताना है आपने। तो अग्रस्वर हो जाएगा आपका सौ, यानी कि ई।
और अ की बात करें तो ये मध्य स्वर कहलाता है। आ की बात करें ये पश्च स्वर और ये उ भी क्या हो जाएगा आपका पश्च स्वर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा स्वर समृद्ध है? तो समृद्ध स्वर बताना है आपने। ऑप्शन है, फर्स्ट है ई, दूसरा है औ, तीसरा है ए और आ। तो समृद्ध स्वर बताना है आपने, ग्यारहवा क्वेश्चन, तो क्या हो जाएगा? ई सही हो जाएगा, ई जो है समृद्ध स्वर है। भाषा की सबसे छोटी इकाई है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई हो जाएगी आपकी वर्ण, यानी कि सौ आंसर थर्ड वाला। तेरहवां क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा कंठ्य स्वर है? तो कंठ्य स्वर बताना है। तो कंठ्य स्वर क्या हो जाएगा आपका? स्वर में जो है कंठ्य स्वर अ और आ होते हैं, यानी कि इसमें ऑप्शन दो वाला सही हो जाएगा, निम्न में से कोई नहीं। तो अ और आ क्या हो जाएगा? कंठ्य स्वर। अगला है चौदहवां, निम्न में कौन सा स्वर कंठोष्ठ है? तो कंठोष्ठ बताना है आपने, तो कौन सा स्वर है? चौदहवें का आंसर हो जाएगा आपका आओ, ब जो है कंठोष्ठ है। चलिए अगला है पंद्रहवां, स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी हो जाएगी आपकी? पच्चीस हो जाएगी। जो पांच वर्ग होते हैं वो स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं, क, क से लेकर जो पांच वर्ग हैं। अगला है सोलह क्वेश्चन, निम्न निम्न में से ऊष्म व्यंजन है, तो ऊष्म व्यंजन कौन सा है? तो ऊष्म व्यंजन हो जाएगा आपका दो सही हो जाएगा। सौ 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 जो है ऊष्म व्यंजन होते हैं। य र ल व की बात करें तो ये अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। क्ष त्र और स्र क्या हो जाते हैं? संयुक्त व्यंजन। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में से अंतस्थ व्यंजन है, तो अंतस्थ व्यंजन क्या हो जाएगा? य, तो य र ल व जो है अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्न में अल्प प्राण व्यंजन है, तो अल्प प्राण व्यंजन बताना है आपने। अठारहवां क्वेश्चन, तो अल्प प्राण क्या हो जाएगा? र हो जाएगा, तो र क्या हो जाएगा? अल्प प्राण हो जाएगा। अगला है, प्रत्येक वर्ण का एक तीन पाँच जो पांचवा व्यंजन या वर्ण है कहलाता है, तो प्रत्येक वर्ग का जो है यहाँ पे ये वर्ग होगा प्रत्येक वर्ग का, तो ये क्या हो जाएगा आपका? उन्नीस का आंसर हो जाएगा आपका अल्प प्राण। तो अल्प प्राण होते हैं प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण। बीसवां क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में अंग और अह क्या है? तो वर्णमाला में अंग और अह को क्या कहते हैं? इन्हें कहते हैं अयोगवाह। ब जो है आंसर सही हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, निम्न में उत्क्षिप्त या उत्क्षिप्त को ही द्विगुण कहा जाता है, तो उत्क्षिप्त या द्विगुण व्यंजन है, तो उत्क्षिप्त या द्विगुण व्यंजन किसे कहते हैं? ये हैं आपके ड और ढ। आंसर यानी कि दो सही हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, लुंठित व्यंजन है, तो लुंठित व्यंजन किसे कहा जाता है?
लुंठित व्यंजन कहा जाता है आपका र को। तो र क्या हो जाएगा आपका? लुंठित व्यंजन, यानी सौ जो है आंसर सही हो जाएगा। तेईसवा क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन कहलाता है तो क्या कहलाता है? दूसरा और चौथा व्यंजन। तेईसवां क्वेश्चन है, आंसर हो जाएगा आपका, तेईस का आंसर हो जाएगा आपका फ़र्स्ट महाप्राण। चौबीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कंठ व्यंजन का उदाहरण है? तो कंठ व्यंजन का जो है उदाहरण बताना है आपने, तो आंसर हो जाएगा आपका द, अ और ह जो है कंठ व्यंजन है। बाकी इसमें वो जो है आपका ये नहीं है, इसमें ई नहीं है, ये तालव्य है, उ जो है ओष्ठ्य है। तो जो है ये वाला ग्रुप जो है सही हो जाएगा दो। पच्चीसवां क्वेश्चन है, काकल्य वर्ण का उदाहरण है। काकल्य, काकल्य को ही कंठ भी कहते हैं, तो कौन सा है? ये हो जाएगा आपका ह, यानी कि आंसर फ़र्स्ट सही हो जाएगा अ वाला। छब्बीसवां क्वेश्चन है, सौ किस प्रकार का वर्ण है? तो सौ किस प्रकार का वर्ण है? तो सौ हो जाएगा आपका मूर्धन्य, तो मूर्धन्य जो है वर्ण है सौ। निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? तो स्पर्श संघर्षी बताना है आपने, जो स्पर्श के साथ जो है संघर्ष करता है। ये क्या हो जाएगा? चौ वर्ग के जितने भी वर्ण हैं वो सारे के सारे क्या हो जाते हैं? स्पर्श संघर्षी। चलिए अगला देखते हैं। तो यहाँ पर ये अ है, फ़र्स्ट वाला ये अ है, तो चौ छ ज झ जो है, चौ जो है वर्ग के सारे के सारे स्पर्श संघर्षी हैं। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से भाषा की सार्थक इकाई है। तो भाषा की सार्थक इकाई क्या हो जाएगी? भाषा की सार्थक इकाई हो जाएगी आपकी, अट्ठाईसवां क्वेश्चन जो है ये हो जाएगा वाक्य। उनतीसवां क्वेश्चन है, व और फ वर्णों का उच्चारण स्थान है। व और फ जो है इनका उच्चारण स्थान बताना है। तो ये क्या हो जाएँगे आपके? सौ आंसर हो जाएगा दंतोष्ठ्य, तो दंतोष्ठ्य हैं वो और फ। तीसवा क्वेश्चन है, द्वित्व व्यंजन का उदाहरण है। तो द्वित्व व्यंजन का उदाहरण क्या है? तो द्वित्व व्यंजन का उदाहरण हो जाएगा पक्का। यही ओम की बात करें तो ये प्लुप्त है, इसमें प्लुप्त स्वर जिसमें जो है किसी भी जो है वर्ण की जो ध्वनि जो है काफ़ी लंबे समय तक बोला जाता है, तो प्लुप्त हो जाएगा। अगला है आपका त्र उच्चारण स्थान किस वर्ण के बाद आता है? त्र का उच्चारण स्थान बताना है, त्र का, त्र का उच्चारण स्थान बताना है आपने। तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका आंसर सौ, तो के बाद जो है बत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से अर्धस्वर का उदाहरण है। तो अर्धस्वर बताने हैं आपने, तो अर्धस्वर क्या हो जाएगा? बत्तीसवां क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट व और य, ये क्या कहलाते हैं? अर्धस्वर कहलाते हैं। अगला है तैंतीसवां क्वेश्चन, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो इस ये है आपकी वर्ण। वर्ण को जो है भाषा की सबसे छोटी इकाई माना जाता है। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या है, तो मूलतः वर्णों की संख्या कितनी हो जाएगी? 52, यानी कि आंसर दो हो जाएगा। ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो ज्ञ वर्ण जो है आपके ज और यो वर्ण के संयोग से बना है, यानी कि आधा ज और ये पूरा यो, सेकंड वाला ब आंसर हो जाएगा। छत्तीसवां क्वेश्चन है, संघर्षी व्यंजन का उदाहरण है। तो संघर्षी व्यंजन बताना है आपने, तो संघर्षी व्यंजन क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा द, यानी कि सौ, स, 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 ये सारे के सारे संघर्षी व्यंजन होते हैं। अगला है सैंतीसवां क्वेश्चन है, प्रकंपित व्यंजन का उदाहरण है। तो प्रकंपित व्यंजन किसे कहते हैं? तो प्रकंपित व्यंजन हो जाएगा र, लुंठित या प्रकंपित, इसके दो नाम है, लुंठित भी कहा जाता है। अड़तीसवां क्वेश्चन है, वर्तस्य व्यंजन का उदाहरण है। तो इसका उदाहरण क्या हो जाएगा आपको, ये ग्रुप दे रखा है, तो इसका उदाहरण होगा आपका न, ल, स, और इसमें एक र भी आता है, तो ये क्या है? वर्तस्य व्यंजन का उदाहरण है। अगला है उनतालीसवां क्वेश्चन, शिथिल स्वर है। तो शिथिल स्वर किसे कहा जाता है? तो शिथिल स्वर है आपका ई, छोटी ई जो है शिथिल स्वर है। फर्स्ट जो है और जो है इसका सही आंसर होगा। और चालीसवां क्वेश्चन है, मूल स्वर का उदाहरण है। तो मूल स्वर का उदाहरण क्या है? तो मूल स्वर जो है आपका हो जाएगा उ, मूल स्वर या ह्रस्व स्वर। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।